नमस्ते, मैं चंद्रशेखर, आप सभी को मैं अपने चैनल Diligent Academy में स्वागत करता हूं। आज से हम लोग एक नया चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं, time and work. Time and work के अंदर हम लोग बहुत सारे कंसेप्ट सीखेंगे और उस पर क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे। हम लोग कंसेप्ट को क्वेश्चन के अंतर्गत सीखेंगे ताकि हमें कंसेप्ट लंबा समय तक याद रहे। चलिए हम लोग क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें ताकि आपको सबसे पहले लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलता रहे। चलिए अब हम लोग क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। हमारा क्वेश्चन दिया हुआ है कि ए किसी कार्य को बारह दिन में कर सकता है जबकि बी उसी कार्य को पंद्रह दिन में कर सकता है। यदि दोनों मिलकर काम करें तो कार्य कितने दिन में समाप्त होगा। देखिए हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है कि ए किसी कार्य को बारह दिन में कर लेता है और बी उसी कार्य को अकेले पंद्रह दिन में कर लेता है। और हमसे क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि अगर ए और बी दोनों साथ मिलकर काम करें तो काम कितने दिन में समाप्त होगा। देखिए हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है, हमें क्वेश्चन में ए बी हमें दिन दिया हुआ है। ए कितने दिन में कार्य कर रहा है, बारह दिन में। बी कितने दिन में कर ले रहा है, पंद्रह दिन में। और हमसे पूछा जा रहा है कि अगर A plus B, A plus B अगर साथ मिल के काम करे तो काम कितने दिन में समाप्त हो जाएगा। तो देखिए हम यहाँ से सबसे पहले ए और बी का क्षमता निकालेंगे। देखिए हम सबसे पहले ए और बी का हम क्षमता निकालेंगे। देखिए हम क्षमता निकालने के लिए, हम क्षमता निकालने के लिए क्या करेंगे, हम यहाँ से क्रॉस लिखेंगे, यानी यहाँ लिख देंगे हम पंद्रह इस टू, यहाँ के लिए क्या लिख देंगे बारह। हम इसे तीन से काटेंगे, ये कितने बार में जाएगा, पाँच बार में, और ये कितने बार में जाएगा, ये जाएगा चार बार में। हमारा क्षमता का रेशियो क्या निकल के आ गया, फाइव इज टू फोर निकल के आ गया। यानी अगर ए का क्षमता पाँच यूनिट है तो बी का क्षमता कितना है, चार यूनिट। अगर ए का क्षमता पाँच यूनिट है तो अगर बारह दिन काम करेगा तो टोटल काम कितना होगा, साठ यूनिट। यानी अगर हमें अब जो है साठ यूनिट काम करना है और ए और ए और बी को साथ में मिला के हमें काम कराना है। देखिए अगर ए और बी साथ में मिल जाएंगे तो उनका इफिशियंसी कितना हो जाएगा, ए का इफिशियंसी पाँच यूनिट है और बी का कितना है, चार यूनिट। अगर ए बी साथ मिल जाएंगे तो इफिशियंसी कितना हो जाएगा, नौ यूनिट। और हमें काम कितना कराना है, हमें काम जो कराना है साठ यूनिट, यानी साठ यूनिट काम करने में नौ के क्षमता से कितना समय लगेगा, साठ बटा नौ। हम साठ बटा नौ को क्या लिख सकते हैं, बीस बटा तीन। हम बीस बटा तीन को क्या लिख सकते हैं, छः सही दो बटा तीन। यानी ए बी अगर साथ में मिल के काम करेंगे तो उन्हें कितना समय लगेगा, छः सही दो बटा तीन। देखिए इस क्वेश्चन को हम एक और मेथड से कर सकते हैं, हम इस क्वेश्चन को एक और मेथड से कर सकते हैं। देखिए हमें क्या दिया हुआ था, हमें दिन दिया हुआ है, हमें जो है दिन दिया हुआ कि ए बारह दिन में कर रहा है और बी कितने दिन में कर रहा है, पंद्रह दिन में। हम क्या करेंगे, ए और बी के ए और बी का हमें दिन दिया हुआ कि ए बारह दिन में कर रहा है, बी पंद्रह दिन में कर रहा है। हम क्या करेंगे, यहाँ से ए और बी का हम एलसीएम लेंगे। ए और बी का एलसीएम क्या होगा, बारह और पंद्रह का एलसीएम क्या होगा, साठ होगा। हम मान लेंगे कि जो कार्य है हमें साठ यूनिट काम करना है, हमें साठ यूनिट काम करना है। अगर बारह दिन में ए जो है साठ यूनिट काम कर रहा है तो एक दिन में कितना काम कर रहा होगा, एक दिन में वो पाँच यूनिट काम कर रहा होगा। और जो बी है अगर पंद्रह दिन में साठ यूनिट काम कर रहा है तो एक दिन में कितना काम कर रहा होगा, चार यूनिट काम कर रहा होगा। अब यहां से हमें ए और बी का, ए और बी का क्या निकल के आ गया, ए और बी का हमारा इफिशियंसी निकल के आ गया कि ए का इफिशियंसी जो है पाँच यूनिट है तो बी का इफिशियंसी कितना है, चार यूनिट। और हमसे क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि अगर ए बी साथ में मिलकर काम करेंगे तो काम कितने दिन में समाप्त होगा। हमें काम कितना करना है, साठ यूनिट करना है, और ए का इफिशियंसी कितना है, पाँच है, और बी का कितना है, चार है। अगर दोनों साथ में मिल जाएंगे तो इफिशियंसी कितना हो जाएगा, नौ हो जाएगा। यानी नौ इफिशियंसी के साथ अगर ए बी साथ में काम करेंगे तो ये कितने दिन में समाप्त होगा, हमें कितना काम करना है, साठ काम करना है। इफिशियंसी कितना है, नौ यूनिट, यानी यहाँ से हम इसे सॉल्व करेंगे, ये हमारा क्या हो जाएगा, बीस बटा तीन। हम इसे क्या लिख सकते हैं, छः सही दो बटा तीन दिन। हमारा आंसर क्या निकल के आ गया यहाँ से भी, छः सही दो बटा तीन दिन। चलिए एक बार फिर से क्वेश्चन देख लेते हैं, हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ था। देखिए हमें क्वेश्चन में दिया हुआ था कि ए किसी कार्य को बारह दिन में कर सकता है जबकि बी उसी कार्य को पंद्रह दिन में कर सकता है। यदि दोनों मिलके काम करे तो कार्य कितने दिन में समाप्त होगा। देखिए हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है कि ए किसी काम को अकेले अगर कर रहा है तो बारह दिन में कर पा रहा है, और बी अगर उसी काम को अकेले कर रहा है तो पंद्रह दिन में कर पा रहा है। और हमसे क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि अगर ए बी दोनों साथ में मिलकर काम करें तो काम कितने दिन में समाप्त होगा। तो देखिए इसके लिए हमने आपको दो मेथड बताया। पहला मेथड क्या है कि ए कितने दिन में काम कर रहा है, बारह दिन में, बी कितने दिन में काम कर रहा है, पंद्रह दिन में। हमें किसका निकालना था, ए बी अगर साथ में काम करेंगे तो काम कितने दिन में समाप्त होगा। तो देखिए हमें दिन दिया हुआ है ए और बी का, हम यहाँ से क्षमता निकालेंगे। हम क्षमता निकालने के लिए क्या करेंगे, यहाँ से हम क्रॉस लिखेंगे। हम यहाँ से क्रॉस लिखेंगे, यानी यहाँ हम पंद्रह लिख देंगे, यहाँ क्या हो जाएगा, बारह हो जाएगा। यानी पंद्रह इस टू बारह इसका क्षमता हो गया। हम पंद्रह और इस टू बारह को काटेंगे तीन से, ये हमारा क्षमता का रेशियो क्या निकल के आ गया, फाइव इस टू फोर। यानी अगर ए का क्षमता पाँच यूनिट है तो बी का क्षमता कितना होगा, चार यूनिट। यानी अगर पाँच यूनिट ए का क्षमता है और बारह दिन में वो काम कर पा रहा है, यानी टोटल काम कितना है, साठ यूनिट। टोटल काम कितना है, साठ यूनिट। यहाँ से भी हमारा टोटल काम कितना निकल के आया, साठ यूनिट। यानी ए बी को साथ में मिला के हमें साठ यूनिट काम कराना है। तो ए का क्षमता कितना है, पाँच यूनिट, बी का क्षमता कितना है, चार यूनिट, दोनों साथ में मिल जाएगा तो क्षमता कितना हो जाएगा, नौ यूनिट। नौ यूनिट अगर एक दिन में कर रहा है तो साठ यूनिट काम कितने दिन में कर पाएगा, यानी हम साठ में नौ से भाग देंगे, हमारा दिन निकल के आ जाएगा। हमारा दिन कितना निकल के आ गया, छः सही दो बटा तीन, तीन दिन।
चलिए दूसरा मेथड हमारा क्या है, दूसरा मेथड जो है, देखिए हमें दिन दिया हुआ है कि ए बारह दिन में काम कर पा रहा है और बी जो है पंद्रह दिन में काम कर पा रहा है। तो हम क्या करेंगे, जो दिन हमें दिया हुआ है उस दिन का हम एलसीएम लेंगे। दिन का एलसीएम कितना होगा, बारह और पंद्रह का जो एलसीएम होगा वो हमारा कितना हो जाएगा, साठ हो जाएगा। हम मान लेंगे कि जो हमें काम करना है वो साठ यूनिट करना है। हमारा जो एलसीएम निकल के आएगा हम वो मानेंगे कि हमारा काम जो है उतना करना है जितना हमारा एलसीएम निकल के आएगा। यानी एलसीएम जो हमारा निकल के आया साठ, यानी हमें साठ यूनिट काम करना है। अगर साठ यूनिट काम करना है, ए जो है बारह दिन में अकेले साठ यूनिट काम कर रहा है तो एक दिन में कितना कर पा रहा होगा, पाँच यूनिट। और बी जो है पंद्रह दिन में साठ यूनिट काम कर पा रहा है तो एक दिन में कितना कर रहा होगा, चार यूनिट। यानी यहाँ से हमें ए और बी का क्षमता पता चल गया, ए और बी का हमें क्षमता पता चल गया। और हमसे क्वेश्चन में पूछा जा रहा था कि ए बी अगर साथ में मिलके करे तो काम कितने दिन में समाप्त होगा। ए का क्षमता कितना है, पाँच यूनिट, बी का क्षमता कितना है, चार यूनिट, और दोनों साथ में मिल जाएंगे तो क्षमता कितना हो जाएगा, नौ यूनिट। देखिए क्षमता नौ यूनिट है, हमें काम कितना करना है, साठ, साठ यूनिट। यानी एक दिन में अगर ए बी साथ में मिलकर नौ यूनिट काम करते हैं तो साठ काम, साठ यूनिट काम करने में कितना दिन लगेगा, तो हम साठ में नौ से भाग देंगे, हमारा दिन निकल के आ जाएगा। दिन कितना निकल के आएगा, छः सही दो बटा तीन दिन। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, क्वेश्चन दिया कि ए किसी कार्य को अकेले चौबीस दिन में कर सकता है जबकि ए बी मिलकर उसी कार्य को पंद्रह दिन में करता है, तो बी अकेले उसी कार्य को कितने दिन में करेगा। देखिए हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है कि ए जो है किसी काम को अकेले चौबीस दिन में कर पा रहा है और ए बी जो साथ में मिलकर अगर उसी काम को कर रहे हैं तो कितना समय लग रहा है, पंद्रह दिन का समय लग रहा है। तो हमें निकालना है कि अगर बी उसी काम को अकेले करे तो कितना दिन का समय लगेगा। तो देखिए पिछले क्वेश्चन में हमने आपको जो सेकंड कंसेप्ट बताया था उसी कंसेप्ट को हम पूरे time and work में यूज करेंगे। देखिए हमें क्या दिया है कि ए जो है चौबीस दिन में कर रहा है और बी कितने दिन में कर रहा है, पंद्रह दिन में कर रहा है। तो हम चौबीस और पंद्रह का एलसीएम निकालेंगे। चौबीस और पंद्रह का एलसीएम कितना हो जाएगा, एक सौ बीस, यानी हमें एक सौ बीस यूनिट काम करना है, हमें जो है एक सौ बीस यूनिट काम करना है। देखिए ए जो है एक सौ बीस यूनिट काम कितने दिन में कर पा रहा है, चौबीस दिन में। ए को एक सौ बीस यूनिट काम करने में कितना समय लग रहा है, चौबीस दिन का समय लग रहा है। और अगर ए बी साथ में मिल जा रहे हैं, यानी ए प्लस का बी अगर साथ में मिल जा रहे हैं तो एक सौ बीस यूनिट काम करने में कितना समय लग रहा है, पंद्रह दिन। हमें क्या निकालना है कि अगर बी जो है अकेले, बी अकेले इसी काम को करे तो कितना समय लगेगा। तो देखिए अगर हम यहाँ से ए का क्षमता अगर निकाल लें और ए बी का क्षमता निकाल लें तो हम वहां से बी का क्षमता निकाल पाएंगे। अब देखिए ए जो है 24 दिन में 120 काम कर रहा है, 24 दिन में 120 काम कर रहा है, यानी एक दिन में वो कितना काम कर पा रहा होगा? हम 120 में अगर 24 से भाग देंगे हमारा कितना निकल के आएगा? 5। यानी ए जो है एक दिन में 5 काम कर पा रहा होगा। तो यहां से ए का क्षमता कितना हो जाएगा? 5 यूनिट। ए का क्षमता कितना हो जाएगा? 5 यूनिट। अब देखिए ए बी जब साथ में मिलके कर रहे हैं तो 120 यूनिट काम कितना दिन में कर पा रहे हैं? 15 दिन में। 15 दिन में अगर ए बी साथ मिलके 120 यूनिट काम कर पा रहे हैं तो एक दिन में वो कितना यूनिट काम कर पा रहे होंगे? हम 120 में 15 से भाग देंगे, हमारा कितना निकल के आ जाएगा? 8। यानी ए बी का क्षमता कितना निकल के आ गया? 8। अब देखिए हमें ए का क्षमता कितना पता है कि 5 यूनिट है और ए बी का क्षमता कितना है? 8 यूनिट है। तो हम यहां से बी का क्षमता निकाल पाएंगे। बी का क्षमता हमारा कितना हो जाएगा? हम अगर ए बी के क्षमता में से ए का क्षमता माइनस कर दें तो हमारा बी का क्षमता निकल के आ जाएगा। यानी हम इस 8 में से 5 माइनस करेंगे, यानी बी का क्षमता कितना निकल के आ गया? 3। यानी बी जो है एक दिन में 3 यूनिट काम कर पा रहा है तो 120 यूनिट काम करने में उसे कितना समय लगेगा? यानी यहां से बी का समय निकल के आ जाएगा। 120 यूनिट काम करना है, एक दिन में कितना काम कर पा रहा है? 3 यूनिट। यानी यहां से हमारा समय क्या निकल के आ गया? 40 दिन। समय कितना निकल के आ गया? 40 दिन। यानी बी को अकेले उसी काम को करने में कितना समय लगेगा? 40 दिन लगेगा। चलिए एक बार फिर से क्वेश्चन देख लेते हैं, हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ था। देखिए हमें क्वेश्चन में दिया हुआ था कि ए किसी काम को अकेले 24 दिन में कर सकता है, जबकि ए और बी मिलकर उसी कार्य को 15 दिन में करता है, तो बी अकेले उसी कार्य को कितने दिन में करेगा? हमें क्या निकालना था कि बी अकेले अगर उस कार्य को करे तो कितना दिन में करेगा। हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ था? क्वेश्चन में दिया हुआ था कि ए जो है किसी काम को अकेले 24 दिन में कर रहा है और ए बी साथ में मिलके उसी काम को कितने दिन में कर पा रहे हैं? 15 दिन में। हमें निकालना था कि उसी काम को अगर बी अकेले करे तो कितना दिन में कर पाएगा। तो देखिए हम सबसे पहले क्या करेंगे, हमें जो क्वेश्चन में दिया है कि ए 24 दिन में कर पा रहा है और ए बी जो है 15 दिन में कर पा रहा है, हमें दिन दिया हुआ है, तो हम वहां से क्या करेंगे, उस दिन का हम एलसीएम निकालेंगे। यानी हम 24 और 15 का हम एलसीएम निकालेंगे। 24 और 15 का एलसीएम कितना निकल के आया? 120। तो हम काम को मान लेंगे कि काम हमें करना है 120 यूनिट, 120 यूनिट काम करना है और ए जो है 120 यूनिट काम करने के लिए कितना समय ले रहा है? 24 दिन। और ए बी जो है 120 यूनिट काम करने के लिए कितना समय ले रहा है? 15 दिन। तो हमें क्या निकालना था कि बी 120 यूनिट काम करने के लिए कितना समय लेगा। तो देखिए अगर ए जो है 24 दिन में 120 यूनिट काम कर पा रहा है तो एक दिन में कितना यूनिट काम करेगा? हम इस 120 में 24 से भाग देंगे, यानी निकल के आ गया हमारा क्या? 5 यूनिट। यानी ए जो है एक दिन में 5 यूनिट काम कर पाएगा, तो यहां से ए का क्षमता कितना निकल के आ गया? 5 यूनिट।
और ए बी जो है पंद्रह दिन में 120 यूनिट काम कर पा रहा है, तो एक दिन में कितने काम करेगा? हम 120 में अगर 15 से भाग देंगे तो हमारा कितना निकल के आएगा? आठ। यानी ए बी एक दिन में आठ यूनिट काम कर पाएगा। यहाँ से ए बी का क्षमता हमारा क्या निकल के आएगा? आठ यूनिट। अब देखिए हमें ए का क्षमता पता है कि पाँच यूनिट है और ए बी का क्षमता हमें पता है क्या है? आठ यूनिट है। तो अगर हम ए बी में से ए माइनस कर दें तो हमारा बी का क्षमता निकल के आ जाएगा। बी का क्षमता हमारा क्या निकल के आ गया? आठ माइनस पाँच, हम करेंगे कितना निकल के आ गया? तीन। यानी हमें बी का क्षमता पता चल गया कि तीन यूनिट है और 120 यूनिट काम करना है टोटल, तो कितना समय लगेगा? अगर एक दिन में तीन यूनिट काम कर पा रहा है तो 120 यूनिट काम करने में कितना समय लगेगा? हम 120 में तीन से भाग देंगे, हमारा दिन निकल के आएगा, दिन कितना निकल के आएगा? चालीस दिन। यानी बी को उसी काम करने में अकेले कितना समय लगेगा? चालीस दिन का समय लगेगा। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है? क्वेश्चन दिया कि ए और बी एक काम को बीस दिन में करता है, जबकि बी और सी बारह दिन में कर सकता है तथा सी और ए पंद्रह दिन में कर सकता है, तो ए बी और सी साथ मिलके कितने दिन में करेंगे? देखिए हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है, हमें क्वेश्चन में तीन जोड़ा दिया हुआ है। ए प्लस बी का जोड़ा दिया हुआ है जो किसी काम को बीस दिन में कर पा रहे हैं, और बी प्लस सी का जोड़ा है जो उसी काम को बारह दिन में कर पा रहे हैं, और तीसरा जोड़ा है सी प्लस ए का जो उसी काम को कितने दिन में कर पा रहे हैं? पंद्रह दिन में। तो हमें निकालना है कि A plus B plus C अगर तीनों साथ में मिलकर काम करे तो काम कितने दिन में समाप्त हो जाएगा। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, दिन का हम एलसीएम निकालेंगे। देखिए हमें दिन क्या दिया हुआ है, हमें दिया हुआ है पहले जोड़े का दिन कितना है बीस दिन, दूसरे जोड़े का दिन कितना है बारह दिन, और तीसरे जोड़े का जो दिन है वो कितना है पंद्रह दिन। यहां से हमारा एलसीएम क्या निकल के आ जाएगा, बारह, बीस, बारह और पंद्रह का एलसीएम कितना निकल के आ जाएगा साठ। यानी हमें साठ यूनिट काम कराना है। हमें कितना काम कराना है, साठ यूनिट काम कराना है। साठ यूनिट हमें काम कराना है। देखिए हमें तीन जोड़ा दिया हुआ है। पहला जोड़ा कौन है, ए और बी का। दूसरा जोड़ा हमारा क्या है, बी और सी का, और तीसरा जोड़ा क्या है, सी और ए का। देखिए ए, ए और बी साथ में मिलके जब काम कर रहे हैं तो काम करने में कितना समय लग रहा है, बीस दिन का। और बी और सी जब साथ में मिलके काम कर रहे हैं तो कितना समय लग रहा है, बारह दिन का। और सी और ए साथ में मिलके काम कर रहे हैं तो कितना समय लग रहा है, पंद्रह दिन का। देखिए हमें काम टोटल कितना कराना है इन लोगों से, साठ यूनिट काम कराना है। ए बी को साठ यूनिट काम करने में बीस दिन का समय लग रहा है, यानी एक दिन में वो कितना यूनिट काम कर पा रहा होगा, बीस दिन में अगर साठ यूनिट काम कर रहा है तो एक दिन में तीन यूनिट, यानी यहां से ए बी का क्षमता हमारा क्या निकल के आ गया, तीन यूनिट। अब देखिए बी सी साथ में मिलके अगर काम कर रहा है तो साठ यूनिट काम करने में कितना समय लग रहा है, बारह दिन, यानी एक दिन में कितना यूनिट काम कर पाएगा, एक दिन में अगर साठ, बारह दिन में साठ यूनिट काम कर रहा है तो एक दिन में कितना यूनिट, पाँच यूनिट, यानी यहाँ से बीसी का हमारा क्षमता निकल के आ गया पाँच यूनिट।
अब देखिए सी ए साथ में मिलकर अगर काम कर रहा है तो कितना कितना समय लग रहा है? पंद्रह दिन। और काम कितना करना है? साठ यूनिट। यानी पंद्रह दिन में साठ यूनिट काम कर पा रहा है तो एक दिन में कितना यूनिट कर पाएगा? चार यूनिट। यानी यहाँ से सी ए का जो क्षमता है वो हमारा क्या निकल के आ गया? चार यूनिट। अब देखिए हमें ए बी का क्षमता पता है, बी सी का क्षमता पता है और सी ए का क्षमता पता है। अगर हम यहाँ से ए बी और सी का अगर हम क्षमता निकाल लेते हैं तो वहाँ से हम बता पाएंगे कि अगर तीनों साथ में मिलकर काम करेंगे तो कितना समय लगेगा। तो देखिए हम यहाँ से ए बी और सी का क्षमता कैसे निकाल पाएंगे। देखिए हमें यहाँ क्या दिया हुआ है, ए बी दिया हुआ है, यानी ए प्लस बी प्लस हम अगर तीनों का क्षमता जोड़ देते हैं, तीनों जोड़ों का, यहाँ क्या है B plus B plus C और तीसरा जोड़ा क्या है सी प्लस ए। अगर हम तीनों जोड़ों का क्षमता अगर ऐड करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, तीन प्लस पाँच आठ प्लस चार कितना हो जाएगा बारह। क्षमता कितना निकल के आ गया बारह यूनिट। अब देखिए यहाँ क्या है, दो ए है, दो बी है और दो सी है, यानी हम इसे लिख सकते हैं two into A plus B plus C, कितना हो जाएगा बारह यूनिट। यानी यहाँ से A plus B plus C का क्षमता क्या निकल के आ गया छः यूनिट। अब देखिए हमें A plus B plus C का क्षमता पता चल गया कि छः यूनिट है। हमें क्या निकालना था कि ए बी और सी साथ में मिलकर अगर काम करेंगे तो काम कितने दिन में समाप्त होगा। तो हमें A plus B plus C का क्षमता पता चल गया कि छः यूनिट है। हमें काम कितना करवाना है साठ यूनिट, यानी जो दिन निकल के आ जाएगा हमारा, दिन कितना हो जाएगा, हम अगर साठ यूनिट को अगर एक दिन में छः यूनिट काम कर पा रहा है तो साठ यूनिट काम करने में कितना समय लगेगा, हम साठ में छः से भाग देंगे, हमारा दिन निकल के आ गया, दिन कितना हो जाएगा दस दिन। यानी तीनों साथ में मिलकर अगर काम करेंगे तो कितना समय लगेगा, दस दिन का समय लगेगा। चलिए एक बार फिर से क्वेश्चन देख लेते हैं, हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ था। देखिए हमें क्वेश्चन में दिया था कि ए और बी एक काम को बीस दिन में करता है, जबकि बी और सी बारह दिन में कर सकता है तथा सी और ए पंद्रह दिन में कर सकता है। तो ए बी और सी साथ मिलके कितने दिन में करेंगे। देखिए हमें क्वेश्चन में दिया हुआ था कि हमें तीन जोड़ा दिया हुआ था। पहला जोड़ा है ए बी का, ए बी जो है साथ में मिलकर अगर काम कर रहा है तो बीस दिन का समय लग रहा है, बी सी अगर साथ में मिलकर काम कर रहा है तो पंद्रह दिन का समय लग रहा है, और सी ए अगर साथ में मिलकर काम कर रहा है तो बी सी जो साथ में मिलकर काम कर रहा है तो बारह दिन का समय लग रहा है, और सी ए जो साथ में मिलकर काम कर रहा है तो कितना पंद्रह दिन का समय लग रहा है। तो हमें निकालना था कि ए बी और सी अगर तीनों साथ मिलकर काम करें तो काम कितने दिन में समाप्त होगा। तो देखिए हम सबसे पहले क्या करेंगे, दिन का एलसीएम निकालेंगे। हमें क्या दिया हुआ है, पहले जोड़ा का दिन कितना लग रहा है बीस दिन, दूसरे का बारह दिन और तीसरे का पंद्रह दिन। यहाँ से बीस, बारह और पंद्रह का एलसीएम हमारा क्या निकल के आ गया साठ यूनिट।
यानी हमें जो है साठ यूनिट काम कराना है, साठ यूनिट काम कराना है। पहला जोड़ा जो है ए प्लस बी का कितने दिन में कर पा रहा है, बीस दिन में साठ यूनिट काम कर पा रहा है, तो एक दिन में कितना यूनिट काम करेगा, बीस दिन में अगर साठ यूनिट काम कर रहा है तो एक दिन में तीन यूनिट काम कर पाएगा। यानी ए बी का क्षमता यहाँ से हमें पता चल गया कितना है, तीन यूनिट। अब देखिए बी सी जो है बारह दिन में साठ यूनिट काम कर पा रहा है, तो एक दिन में कितना यूनिट काम करेगा, पाँच यूनिट। यानी यहाँ से बी सी का क्षमता हमें पता चल गया कि पाँच यूनिट है। अब देखिए जो सी ए है पंद्रह दिन में साठ यूनिट काम कर पा रहा है, तो एक दिन में कितना यूनिट काम कर पाएगा, चार यूनिट। यानी यहाँ से सी ए का हमें क्षमता पता चल गया चार यूनिट। अब देखिए अगर हम A plus B plus C का अगर हम क्षमता निकाल लेते हैं तो हम यहाँ से निकाल पाएंगे कि ए बी और सी साथ में मिलकर अगर काम करेंगे तो कितना समय लगेगा। तो देखिए हम A plus B plus C का क्षमता कैसे निकालेंगे। यहाँ हमारा क्या दिया हुआ है, ए बी का क्षमता, यहाँ क्या है बी सी का क्षमता और ये क्या है सी ए का क्षमता। तो देखिए अगर हम इन तीनों का यानी तीनों जोड़ों का क्षमता हम ऐड करेंगे, यानी ए प्लस बी का क्षमता, बी प्लस सी का क्षमता और सी प्लस ए का क्षमता, ये हमारा टोटल कितना हो जाएगा, तीन प्लस पाँच आठ प्लस चार कितना होगा बारह। यानी तीनों जोड़ों का क्षमता कितना निकल के आ गया बारह। अब यहाँ देखिए यहाँ दो जो है ए है, दो बी है, दो सी है, यानी हम इसे लिख सकते हैं two into A plus B plus C, ये कितने के बराबर है, बारह यूनिट के बराबर। तो A plus B plus C कितना यूनिट हो गया, छः यूनिट। यानी यहाँ से हमें A plus B plus C का क्षमता पता चल गया कि कितना है, छः यूनिट। यानी ए प्लस बी का क्षमता अगर छः यूनिट है, हमें काम कितना कराना था, साठ यूनिट। यानी एक दिन में A plus B plus C तीनों साथ मिलके छः यूनिट काम कर पा रहे हैं, तो साठ यूनिट काम करने में कितना समय लेंगे, हम साठ में छः से भाग देंगे, हमारा दिन निकल के आ गया कितना, दस दिन। हमारा आंसर कितना है, दस दिन है। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, क्वेश्चन दिया हुआ है कि ए किसी काम को बीस दिन में तथा बी पच्चीस दिन में करता है। ए और बी दोनों मिलकर काम प्रारंभ करते हैं और ए आठ दिन के बाद काम छोड़ देता है, तो पूरा काम कितने दिन में समाप्त होगा। देखिए हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है कि ए जो है अकेले किसी काम को बीस दिन में कर सकता है और बी उसी काम को पच्चीस दिन में कर सकता है। देखिए दोनों मिलके काम को प्रारंभ करते हैं, यानी दोनों मिलके काम शुरुआत करते हैं और आठ दिन काम करने के बाद ए काम छोड़ देता है, तो काम कितने दिन में, टोटल काम कितने दिन में समाप्त होगा। यानी आठ दिन के बाद अकेले कौन कर रहा होगा, बी काम कर रहा होगा। तो देखिए हम सबसे पहले, सबसे पहले हम क्या करेंगे, दिन का एलसीएम निकालेंगे। देखिए बीस, बीस और पच्चीस का एलसीएम क्या हो जाएगा, बीस और पच्चीस का एलसीएम अगर हम निकालेंगे तो बीस और पच्चीस का एलसीएम कितना हो जाएगा? सौ हो जाएगा। बीस और पच्चीस का एलसीएम कितना हो जाएगा? सौ हो जाएगा। यानी हमें सौ यूनिट काम करवाना है, हमें जो है सौ यूनिट काम करवाना है। देखिए अगर सौ यूनिट काम ए अकेले कर रहा है तो कितना समय लग रहा है? ए अकेले कम, काम कर रहे हैं तो कितना समय लग रहा है? बीस दिन का। और जो बी है, बी अकेले काम कर रहा है अगर सौ यूनिट तो कितना समय लग रहा है? पच्चीस दिन का। देखिए ए जो है बीस दिन में, बीस दिन में अगर सौ यूनिट काम कर पा रहा है तो एक दिन में कितना यूनिट काम कर पाएगा? पाँच यूनिट। एक दिन में कितना काम कर पाएगा? पाँच यूनिट। यानी यहां से ए का क्षमता हमारा निकल के आ गया पाँच यूनिट। बी जो है पच्चीस दिन में अगर सौ यूनिट काम कर पा रहा है तो एक दिन में कितना काम कर पाएगा? चार यूनिट। यानी यहां से बी का क्षमता कितना हो गया? चार यूनिट। अब देखिए हमें ए का क्षमता पता चल गया, बी का क्षमता पता चल गया, हमें सौ यूनिट काम करवाना है। देखिए काम की शुरुआत दोनों मिलके करते हैं, यानी पहले जो आठ दिन होगा ए भी काम कर रहा होगा और बी भी काम कर रहा होगा। उसके बाद ए ने काम छोड़ दिया, जो शेष काम होगा वो बी करेगा। और हमसे क्वेश्चन में पूछ रहा है कि पूरे काम समाप्त होने में कितना समय लगेगा। तो देखिए पहले आठ दिन में अगर ए बी साथ में मिलके काम करेगा तो ए कितना कर रहा है? पाँच यूनिट एक दिन में, बी कितना कर रहा है? एक दिन में चार यूनिट, यानी दोनों साथ में मिलके काम करेगा तो कितना हो जाएगा? नौ यूनिट। यानी आठ दिन तक, आठ दिन तक ए और बी दोनों साथ में मिलके काम करेगा। ए और बी आठ दिन तक दोनों साथ में मिलके काम कर रहे हैं, यानी आठ दिन का अगर हम काम निकालेंगे, ए बी अगर साथ में मिलके काम करेगा, ए कितना कर रहा है? पाँच यूनिट, बी कितना कर रहा है? चार यूनिट, यानी एक दिन में कितना कर पा रहा है? नौ यूनिट। यानी आठ दिन का जो हमारा काम निकल के आ गया कितना हो गया? बहत्तर यूनिट काम हो गया। देखिए आठ दिन में बहत्तर यूनिट काम हो गया और हमें टोटल काम कितना दिया हुआ है? सौ यूनिट। सौ यूनिट काम करना है और आठ दिन में बहत्तर यूनिट काम हो गया। अब क्या करे, एक काम छोड़ दे रहा है तो शेष काम कितना बचेगा? जो शेष काम हो जाएगा, शेष काम, शेष काम कितना हो जाएगा? हम सौ में से बहत्तर माइनस करेंगे, सौ में से बहत्तर माइनस करेंगे, हमारा कितना निकल के आ जाएगा? सौ में से बहत्तर माइनस करेंगे, ये हमारा हो जाएगा अट्ठाईस। यानी अब अट्ठाईस काम करना है, अट्ठाईस यूनिट काम करना है और केवल बी कर रहा है, ए काम छोड़ दिया है। बी जो है एक दिन में अगर चार यूनिट काम कर पा रहा है तो अट्ठाईस यूनिट काम करने में कितना समय लगेगा? यानी यहाँ से जो शेष समय हो जाएगा, शेष समय वो कितना निकल जाएगा? अट्ठाईस बटा चार करेंगे, यानी हमारा कितना निकल के आएगा? सात दिन।
देखिए पहले आठ दिन काम हो चुका है और जो शेष काम है उसे बी जब अकेले कर रहा है तो कितना समय लग रहा है, सात दिन समय लग रहा है। यानी पूरे काम को समाप्त करने में टोटल समय कितना लग जाएगा, यानी कुल समय हमारा हो जाएगा, कुल समय, कुल समय कितना हो जाएगा, आठ प्लस का सात यानी पंद्रह दिन। हमारा आंसर क्या निकल के आ गया, पंद्रह दिन। चलिए एक बार फिर से क्वेश्चन देख लेते हैं। हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ था, हमें क्वेश्चन में दिया हुआ था कि ए किसी काम को बीस दिन में तथा बी पच्चीस दिन में करता है। ए और बी दोनों मिलकर काम प्रारंभ करते हैं और ए आठ दिन के बाद काम छोड़ देता है, तो पूरा काम कितने दिन में समाप्त होगा। हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है कि ए अगर किसी काम को अकेले कर रहा है तो बीस दिन में कर पा रहा है और बी अगर उसी काम को अगर अकेले कर रहा है तो पच्चीस दिन में कर पा रहा है। तो हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है कि ए बी दोनों मिलकर साथ में काम को प्रारंभ कर रहे हैं और आठ दिन के बाद ए काम छोड़ दे रहा है और जो शेष काम है वो बी कर रहा है और हमसे पूछ रहा है कि टोटल काम को समाप्त होने में कितना समय लगेगा। तो देखिए हम सबसे पहले क्या करेंगे, दिन का हम एलसीएम निकालेंगे। ए कितने दिन में कर रहा है, बीस दिन में, बी कितने दिन में कर रहा है, पच्चीस दिन में। यहाँ से बीस और पच्चीस का एलसीएम कितना हो गया, सौ हो गया। यानी हमें सौ यूनिट काम करवाना है टोटल। देखिए ए जो है बीस दिन में अगर सौ यूनिट काम कर पा रहा है और बी पच्चीस दिन में सौ यूनिट काम कर पा रहा है, यानी ए एक बीस दिन में अगर सौ यूनिट काम कर रहे हैं तो एक दिन में कितना काम कर पाएगा, पाँच यूनिट। यानी यहाँ से ए का क्षमता हमारा क्या निकल के आ गया, पाँच यूनिट। बी जो है पच्चीस दिन में सौ यूनिट काम कर पा रहा है तो एक दिन में कितना काम कर पाएगा, चार यूनिट। यानी यहाँ से बी का क्षमता क्या निकल के आ गया, चार यूनिट। अब देखिए ए का क्षमता हमें पता चल गया कि पाँच यूनिट है और बी का क्षमता कितना है, चार यूनिट है। और हमें क्वेश्चन में दिया कि आठ दिन तक काम शुरू ए बी जो साथ में मिलकर काम शुरू करते हैं और आठ दिन तक साथ में काम करते हैं, यानी आठ दिन तक ए भी काम कर रहा होगा और बी भी काम कर रहा होगा। यानी आठ दिन का अगर हम काम निकालेंगे तो एक दिन में ए कितना कर रहा है, पाँच यूनिट और बी कितना कर रहा है, चार यूनिट। यानी दोनों साथ में मिलकर अगर काम करेंगे तो एक दिन में कितना काम होगा, नौ यूनिट। यानी आठ दिन का काम कितना हो जाएगा, बहत्तर यूनिट। हमें टोटल सौ यूनिट काम करवाना है, बहत्तर यूनिट काम हो गया। उसके बाद ए ने काम छोड़ दिया, अब बहत्तर यूनिट काम हो गया, शेष काम कितना बचा, सौ में से हम बहत्तर माइनस करेंगे, यानी शेष काम हमारा रह गया अट्ठाईस। अब अट्ठाईस यूनिट जो काम है बी अकेले कर रहा है क्योंकि ए ने काम छोड़ दिया। अगर बी एक दिन में चार यूनिट काम कर पा रहा है तो अट्ठाईस यूनिट काम करने में कितना समय लगेगा, यहाँ से हमारा निकल के आ गया सात यूनिट, सात दिन। यानी पहले आठ दिन काम हो चुका है, उसके बाद शेष काम को जब बी कर रहा है तो शेष काम को कितने दिन में समाप्त कर रहा है, सात दिन में। और हमसे पूछा जा रहा था कि अगर इस तरह से अगर काम होगा तो पूरा समय कितना लगेगा काम समाप्त करने में, यानी पूरा समय पहले आठ दिन काम हो चुका है और फिर जब बी अकेले कर रहा है तो सात दिन ले रहा है, यानी टोटल जो समय हमारा निकल के आ गया पंद्रह दिन। हमारा आंसर क्या होगा, पंद्रह दिन। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, क्वेश्चन दिया किसी काम को ए बारह दिन में और बी अठारह दिन में करता है। ए और बी दोनों मिलके काम शुरू करते हैं, कुछ दिन बाद ए जो है काम छोड़ देता है और शेष काम को बी आठ दिन में पूरा कर देता है। तो ए ने कितने दिन बाद काम छोड़ा था? देखिए हमें क्या निकालना है कि ए ने कितने दिन बाद काम छोड़ा था। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, सबसे पहले हम दिन का एलसीएम निकालेंगे। हम सबसे पहले दिन का एलसीएम निकालेंगे। देखिए ए बारह दिन में कर रहा है, बी जो है अठारह दिन में कर रहा है, तो एलसीएम हो जाएगा बारह और अठारह का एलसीएम कितना हो जाएगा, छत्तीस हो जाएगा। यानी हमें छत्तीस यूनिट काम कराना है। देखिए हमें जो है छत्तीस यूनिट काम कराना है। हमें कितना काम कराना है, छत्तीस यूनिट काम कराना है। अगर ए जो है, ए अकेले काम कर रहा है तो कितना का समय ले रहा है, बारह दिन का, और बी अकेले काम कर रहा है तो कितना समय ले रहा है, अठारह दिन का। यानी बारह दिन में ए जो है छत्तीस यूनिट काम कर पा रहा है, तो एक दिन में कितना यूनिट काम करेगा, एक दिन में कितना यूनिट काम करेगा, तीन यूनिट। यानी ए का क्षमता क्या निकल के आ गया, तीन यूनिट। और बी जो है अठारह दिन में अगर छत्तीस यूनिट काम कर रहा है तो एक दिन में कितना काम कर पाएगा, दो यूनिट। यानी बी का क्षमता कितना है, दो यूनिट। अब देखिए हमें ये नहीं पता है कि ए कितने दिन बाद काम छोड़ रहा है, हमें वही निकालना है। तो हम यह क्या करेंगे कि जो बी है लास्ट में अकेले आठ दिन काम कर रहा है, तो हम मान लेंगे कि ए भी उसके साथ काम कर रहा है। तो हम क्या करेंगे, इस छत्तीस यूनिट काम में ए का आठ दिन का काम ऐड कर देंगे। अगर ए जो है एक दिन में तीन यूनिट काम कर पा रहा है, ए जो है एक दिन में तीन यूनिट काम कर रहा है, तो आठ दिन में कितना करेगा, ए आठ दिन में कितना कर पाएगा, ए एक दिन में अगर तीन यूनिट काम कर पा रहा है तो आठ दिन में कितना कर पाएगा, हम आठ में तीन से गुना करेंगे, ये कितना हो जाएगा, चौबीस, चौबीस यूनिट। यानी हम इस चौबीस यूनिट को छत्तीस में ऐड कर देंगे। यानी अब हमारा जो काम हो जाएगा छत्तीस प्लस का चौबीस, हम ये कर देंगे, ये हमारा कितना हो जाएगा छत्तीस, चालीस, ये हमारा हो गया साठ। अब देखिए अब जो है शुरू से लास्ट तक ए और बी दोनों साथ में काम कर रहे हैं, यानी ए का क्षमता कितना है तीन यूनिट और बी का क्षमता कितना है दो यूनिट, यानी टोटल क्षमता ए और बी का कितना हो गया पांच यूनिट। और हमें अब काम कितना करवाना है साठ यूनिट। यानी अब जो हमारा दिन निकल के आ जाएगा, दिन कितना निकल के आ जाएगा, हम अगर साठ यूनिट में एक दिन में कितने काम कर पा रहे हैं पांच यूनिट, यानी पांच से भाग देंगे, हमारा दिन कितना निकल के आ गया बारह दिन। यानी टोटल जो है बारह दिन में अगर दोनों साथ में काम करते तो टोटल बारह दिन का समय लगता। लेकिन हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है कि आठ दिन, जो अंतिम में आठ दिन जो है बी काम कर रहा है, आठ दिन बी काम कर रहा है, यानी यहां से हम इसे ब्रेक करेंगे, ये हो जाएगा आठ दिन और ये कितना बच जाएगा चार दिन।
यानी ए ने चार दिन बाद काम छोड़ा होगा। ए कितने दिन बाद काम छोड़ा होगा? ए ने चार दिन बाद काम छोड़ा होगा और बी जो है शुरू से लेके लगातार यानी अंतिम तक काम किया है, यानी बी कितने दिन काम किया होगा? बारह दिन काम किया होगा। चलिए एक बार फिर से क्वेश्चन देख लेते हैं, हमें क्वेश्चन में क्या दिया होता। देखिए हमें क्वेश्चन में दिया होता है किसी काम को ए बारह दिन में और बी अठारह दिन में करता है। ए और बी दोनों मिलकर काम शुरू करते हैं, कुछ दिन बाद ए काम छोड़ देता है और शेष काम को बी आठ दिन में पूरा कर देता है। तो ए ने कितने दिन बाद काम छोड़ा था? देखिए हमें क्या निकालना है कि ए कितने दिन बाद काम छोड़ा था, हमें इसे निकालना है। तो देखिए हमें क्वेश्चन में दिया है कि ए जो है बारह दिन में काम कर पा रहा है और बी अठारह दिन में काम कर पा रहा है। तो हम सबसे पहले दिन का एलसीएम निकालेंगे। बारह और अठारह का एलसीएम कितना हो जाएगा? छत्तीस। यानी हमें छत्तीस यूनिट काम कराना है और ए छत्तीस यूनिट काम करने के लिए कितना समय ले रहा है? बारह दिन का। और बी छत्तीस यूनिट काम करने के लिए कितना समय ले रहा है? अठारह दिन का। यानी ए जो है बारह दिन में अगर छत्तीस यूनिट काम कर रहा है तो एक दिन में कितना यूनिट काम करेगा? तीन यूनिट। यानी यहाँ से ए का क्षमता हमें पता चल गया कि तीन यूनिट है। और बी जो है अट्ठारह दिन में छत्तीस यूनिट काम कर रहा है तो एक दिन में कितना यूनिट काम कर, कर पाएगा? दो यूनिट। यानी यहाँ से बी का क्षमता हमें पता चल गया कि दो यूनिट है। अब देखिए ए का भी क्षमता पता चल गया, बी का भी क्षमता पता चल गया। और देखिए हमें ये निकालना है कि ए कितने दिन बाद काम छोड़ रहा है। अंतिम में जो लास्ट में जो बी काम कर रहा है, कितना जो शेष काम को कर रहा है बी, वो आठ दिन में कर रहा है। अगर हम ये मान लें कि लगातार अंतिम दिन तक अगर ए भी काम करे, यानी हमें क्या करना पड़ेगा, इस छत्तीस में आठ दिन का काम ए का जोड़ना पड़ेगा। यानी ए जो है एक दिन में अगर तीन यूनिट काम कर पा रहा है तो अगर अंतिम में भी आठ दिन अगर काम करता तो कितना काम होता? चौबीस यूनिट। यानी अगर हम इस छत्तीस में चौबीस ऐड कर देंगे तो हमारा कितना निकल के आ जाएगा? साठ यूनिट। यानी अब अब हमें जो है साठ यूनिट काम कराने हैं और ए और बी दोनों शुरू से लेके अंतिम तक है। यानी ए एक दिन में अगर तीन यूनिट काम कर पा रहा है, बी एक दिन में दो यूनिट काम कर पा रहा है, तो दोनों अगर साथ में मिलकर काम करेंगे तो एक दिन में कितना काम होगा? पाँच यूनिट। और हमें अब काम कितना कराना है? साठ यूनिट। यानी समय कितना हो जाएगा? अगर हम साठ में पाँच से भाग देंगे, हमारा समय निकल के आ गया बारह दिन। अब देखिए हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है कि अंतिम में आठ दिन, जो अंतिम में काम पूरा कर रहा है आठ दिन बी कर रहा है। हम इस बारह को ब्रेक करेंगे, यानी आठ दिन अंतिम का निकाल देंगे तो शुरू का कितना बचेगा? चार दिन। यानी ए जो है चार दिन बाद काम छोड़ दिया होगा और बी लगातार शुरू से बारह दिन तक काम किया होगा। चलिए हमारा आंसर कितना निकल के आ गया? चार दिन। क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करिएगा, अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। चलिए बाय बाय।